अस्सलाम वालेकुम। वीडियोग्राफी सीरीज़ के एक और ट्यूटोरियल में खुश आमदीद। आज के इस ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों को प्रोडक्ट्स के फ़ोटोज़ के ज़रिए एक वीडियो ऐड बनाने का तरीका बताऊंगा। जो वीडियो ऐड आप इस वक्त स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यही वीडियो ऐड आज के इस ट्यूटोरियल में हम बनाने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस वीडियो ऐड में टॉप पे जो है वो टाइटल आ रहा है और सेंटर में जो इमेज अवेलेबल है वो हर पेज पर डिफरेंट इमेज एनिमेट होकर आती है और नीचे जो है इस प्रोडक्ट के फीचर्स एनिमेट करते हुए आ रहे हैं और एक बैकग्राउंड म्यूज़िक लगा है। तो जनाब, इस तरह के वीडियो ads बनाकर आप अगर चाहें तो fiverr और Upwork पे जाकर अपनी सर्विसेज देकर डिजिटल मार्केटिंग के ज़रिए बहुत ज़्यादा पैसा भी कमा सकते हैं, या फिर आप अपने पर्सनल यूज़ या किसी local business के लिए भी वीडियो ads आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों ने canva dot com लिखकर इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। इसके बाद अगर आप यहाँ वीडियो के मॉड्यूल में आए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस बना सकते हैं। हमने यहाँ पर फेसबुक ऐड बनाना है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो एक नया कैनवस मेरे सामने ओपन हो चुका है। अगर आप लेफ़्ट साइड पर देखें तो यहाँ पर बेतहाशा टेम्पलेट्स दी होती हैं, जिनमें से आप किसी भी टेम्पलेट को यूज़ करके बड़ी ही आसानी से वीडियो ads बना सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर से कोई भी टेम्पलेट यूज़ नहीं करनी, बल्कि मैंने ये एक कस्टम डिज़ाइन वीडियो ऐड बनाना है। दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इस वीडियो के लिए जो प्रोडक्ट का डाटा मैंने यूज़ किया है वो यहाँ amazon डॉट कॉम से यूज़ किया है। तो इसकी डिस्क्रिप्शन और फ़ोटोज़ यहाँ पर अवेलेबल हैं। सबसे पहले मैं आता हूँ एलिमेंट्स में और यहाँ पर आकर मैं ग्रेडियंट लिखकर टाइप कर देता हूँ। तो यहाँ पर मल्टीपल ग्रेडियंट एलिमेंट्स आ चुके हैं। यहाँ से मैं ये वाला एलिमेंट जो है यूज़ कर लेता हूँ। ये मेरे कैनवस पर आ चुका है तो इसको मैं अब पूरे कैनवस पर सेट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं एक और एलिमेंट यहाँ पर लेकर आना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं इस एलिमेंट को यूज़ कर लेता हूँ और इसे यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। इसके बाद यही एलिमेंट फिर से लेकर आता हूँ और इसे थोड़ा सा रोटेट करने के बाद यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। और जनाब इनकी पोजीशन जो है आप लोगों ने बिल्कुल इक्वल कर लेनी है। और अगर आपको समझ ना आए तो ऊपर से रूलर ले आएँ और उसके ज़रिए बराबर कर लें। अब यहाँ पर मैंने प्रोडक्ट का टाइटल लेके आना है तो मैं amazon पे जाऊँगा और वहाँ से इसका टाइटल कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ कैनवस पर आकर मैं इसे पेस्ट कर लेता हूँ कंट्रोल वी से।
तो जनाब, क्योंकि ये एक हेडिंग है तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लूँगा और इसकी पोजीशन जो है वो सेंटर कर लूँगा। इसके बाद मैं आता हूँ टेक्स्ट के इफ़ेक्ट में और यहाँ से बैकग्राउंड वाला ये इफ़ेक्ट अप्लाई कर लेता हूँ। तो जनाब, अभी भी ये टाइटल नहीं लग रहा तो मैं इसे बोल्ड और कर लेता हूँ। और अब जो है प्रोडक्ट की इमेज लेकर आने के लिए मैं जाता हूँ अपलोड्स में और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रोडक्ट की तमाम इमेजेस यहाँ पर मैं अपलोड कर चुका हूँ। तो यहाँ से सबसे पहले जो इमेज मैंने यूज़ करनी है वो ये वाली इमेज है। इस पर करता हूँ क्लिक और ये मेरे कैनवस पर आ गई। इसको यहाँ पर रखता हूँ और इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। और जनाब अब इसकी पोजीशन भी सेंटर कर लेते हैं। और अब मैं इस प्रोडक्ट के टॉप लेवल पर और बॉटम लेवल पर एक एक रूलर रख लेता हूँ ताकि आगे आने वाली तमाम इमेजेस की अलाइनमेंट भी इक्वल हो। और अब मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पर इस प्रोडक्ट का कोई फीचर लिखा हुआ है तो मैं अमेज़ोन पे आता हूँ और यहाँ से इस टेक्स्ट को कर लेता हूँ कॉपी और अपने कैनवस पर आकर पेस्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं इसे एक अच्छी सी फ़ॉन्ट अप्लाई कर देता हूँ। तो मैं आता हूँ फ़ॉन्ट्स में और यहाँ पर आकर ब्रिटनी वाली फ़ॉन्ट सर्च कर लेता हूँ और इसे अप्लाई कर लेता हूँ। और जनाब अब ज़रा आप इस टेक्स्ट का लुक चेक करें और कैसा लगा वो कमेंट बॉक्स में बताएं। तो जनाब अब हमने इस पिक्चर के नीचे इस प्रोडक्ट के फीचर्स दिखाने हैं। तो मैं जाता हूँ amazon.com पे और यहाँ से इसकी इस लाइन को कर लेता हूँ कॉपी और यहाँ पर अपने कैनवस पर आकर यहाँ मैं आता हूँ टेक्स्ट के इस मॉड्यूल में और यहाँ से इस लेयर को कर देता हूँ क्लिक। तो ये मेरे कैनवस पर आ चुकी है। यहाँ पर मैं अपना टेक्स्ट पेस्ट कर देता हूँ और इसे नीचे सेट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर एक बुलेट पॉइंट एक्स्ट्रा आ गया था तो मैं इसको रिमूव कर लेता हूँ और इस टेक्स्ट लेयर का जो कलर है वो मैं वाइट कर लेता हूँ। और यहाँ पर इस प्रोडक्ट का एक फ़ीचर आ चुका है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा टेक्स्ट है, मैं उसे कर लेता हूँ रिमूव। और इसके बाद हम इस पेज पर एनिमेशंस अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले मैं हेडिंग को एनिमेशन देता हूँ और इसे ब्लॉक वाली ये एनिमेशन अप्लाई कर लेता हूँ और इसे ऑन एंटर वाली एनिमेशन अप्लाई कर लेता हूँ। इसके बाद मैंने नीचे वाले टेक्स्ट पर भी एनिमेशन अप्लाई करनी है तो मैं ये वाली एनिमेशन यहाँ पर अप्लाई करता हूँ। इसका व्यू आप साथ साथ देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इस एनिमेशन का व्यू चेक करें तो ये भी इससे कुछ मिलता जुलता व्यू है। तो दोस्तों यहाँ से आप कोई भी एनिमेशन अपनी मर्ज़ी से अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद मैंने इस इमेज पर भी एनिमेशन लगानी है तो मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से ये वाली एनिमेशन अप्लाई करता हूँ और इसे भी ऑन एंटर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे जो टेक्स्ट की लेयर है जिसमें फीचर्स आ रहे हैं, इस पर मैं टाइपराइटर वाली ये एनिमेशन अप्लाई करता हूँ और ऑन एंटर कर लेता हूँ। और दोस्तों ये हमारा पहला पेज जो है तैयार हो चुका है।
अब इसकी टाइमिंग और सेट कर लेता हूँ ताकि आगे के पेजेस बनाने में आसानी हो। तो जनाब, अब नेक्स्ट पेज बनाने के लिए मैं इस पेज को करता हूँ डुप्लीकेट। तो इस नेक्स्ट पेज पर मुझे जो टाइटल है इसकी एनिमेशन नहीं चाहिए, तो मैं इसकी एनिमेशन को रिमूव कर देता हूँ। इसके बाद इस नीचे वाले टेक्स्ट की भी एनिमेशन मुझे नहीं चाहिए, तो मैं उसे भी रिमूव कर लेता हूँ। और ये जो पिक्चर है इसको तो हमने वैसे ही डिलीट कर देना है। तो अब मैं नेक्स्ट फीचर लेकर आने के लिए amazon पे जाता हूँ, यहाँ से सेकंड लाइन कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ सेकंड पेज पे आकर इसे पेस्ट कर लेता हूँ और इसका बुलेट पॉइंट रिमूव कर लेते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी एनिमेशन पहले से अप्लाइड है, लेकिन इसकी पोजीशन जो है मैं सेंटर कर लेता हूँ। और अब हमने ये पिक्चर चेंज करनी है और इसकी जगह पर ये वाली पिक्चर लगानी है, तो मैं इसे कर देता हूँ डिलीट और इस पिक्चर को मैं यहाँ पर लाकर बड़ा करता हूँ और इसकी पोजीशन सेट कर लेता हूँ। और इसके बाद हमने इस पिक्चर पर एनिमेशन अप्लाई कर लेनी है, तो मैं ये वाली एनिमेशन अप्लाई करता हूँ और ऑन इंटर कर लेता हूँ। और दोस्तों, नेक्स्ट पेज बनाने के लिए इस पेज को हम फिर से डुप्लीकेट करते हैं और उसी तरह amazon पे जाकर थर्ड लाइन यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पर लाकर पेस्ट कर लेता हूँ। इसके बाद इसका बुलेट पॉइंट रिमूव करते हैं। अब मुझे एक और लाइन यहाँ पर चाहिए, तो मैं amazon पे फिर से जाऊँगा और एक और लाइन वहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर इसे लाकर पेस्ट कर लेता हूँ और इसका भी बुलेट पॉइंट ख़त्म कर लेंगे। इसके बाद इसकी पोजीशन पहले ही सेंटर है। इसके बाद फिर से हम पिक्चर चेंज करेंगे और उसे बड़ा करने के बाद उसकी पोजीशन भी सेट कर लेंगे और इस पर भी एनिमेशन अप्लाई कर लेंगे वही वाली और ऑन एंटर सेलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों, इसी तरह से आप पेज को डुप्लीकेट करते जाएंगे और उसमें जो टेक्स्ट आपने टाइप करना है उसे चेंज करते जाएंगे। उसके बाद उसकी पिक्चर को भी चेंज करेंगे और उस पर फिर से एनिमेशन अप्लाई करते जाएंगे। और इसी प्रोसेस को कंटिन्यू करते हुए आपने अपनी प्रोडक्ट के अगेंस्ट मल्टीपल पेजेस बना लेने हैं और अपनी वीडियो को कंप्लीट कर लेना है। तो दोस्तों, इसी तरह लास्ट पेज बनाने के लिए मैं इस पेज को डुप्लीकेट करता हूँ और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि लास्ट पेज पर इस प्रोडक्ट की प्राइस नज़र आए, तो मैं प्राइस को कॉपी कर लेता हूँ और इस टेक्स्ट की जगह पर पेस्ट कर देता हूँ। और अब मैं चाहता हूँ कि ये प्राइस थोड़ी नुमाया नज़र आए, तो मैं इसकी फ़ॉन्ट जो है ये वाली फ़ॉन्ट अप्लाई कर लेता हूँ और इस पर ये वाली एनिमेशन अप्लाई कर लेता हूँ। इसके बाद मैंने इमेज चेंज करनी है, तो मैं ये वाली इमेज यूज़ करता हूँ और इसे यहाँ पर बड़ा कर लेता हूँ।
इसके बाद इसकी पोजीशन भी सेंटर कर लूँगा और नीचे जो टेक्स्ट अवेलेबल है ये हमें नहीं चाहिए तो मैं इसे रिमूव कर देता हूँ। और हमारी ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। तो इसका प्रीव्यू देखने के लिए मैं प्ले हेड को स्टार्ट में ले आऊँगा और इसे आहिस्ता आहिस्ता करके तमाम पेजेस के ऊपर से गुजार दूंगा और जहाँ पर मुझे कोई गलती नज़र आई तो उसे मैं यहाँ पर सुधार सकता हूँ। आई थिंक यहाँ पर मेरे तमाम पेजेस ठीक आ रहे हैं। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर ऑडियो अप्लाई करना सिखाता हूँ। तो इसके लिए यहाँ ऑडियो के मॉड्यूल से फ्री म्यूज़िक मिल जाते होते हैं और अगर आप अपनी वॉइस ओवर वाली ऑडियो यूज़ करना चाहें तो अपलोड के सेक्शन में आकर यहाँ अपलोड मीडिया के बटन से अपनी मर्ज़ी की ऑडियो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जस्ट बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाना है तो मैं यहाँ से आकर इस म्यूज़िक को अप्लाई कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड म्यूज़िक भी आ चुका है। और अब मैं लास्ट पेज का टाइम जो है टेन सेकंड करना चाहता हूँ तो मैं इसे इंक्रीज़ कर लेता हूँ एंड दैट्स इट। तो जनाब ये थी आज की वो वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को प्रोडक्ट की पिक्चर्स के ज़रिए एक वीडियो ऐड बनाने का तरीका बताया। तो कैसी लगी ये वीडियो, राय का इजहार आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में ज़रूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।